पिछले वीडियो में हमने एक Smart Vehicle बनाई थी जो ट्रैफिक सिग्नल्स के कार्ड को रिकग्नाइज करके चलती थी। इस वीडियो में हम एक और Smart Vehicle बनाएंगे जो वॉइस कमांड्स पर चलेगी। फॉरवर्ड, रिवर्स, लेफ्ट, राइट और स्टॉप।
राइट।
तो स्टेप बाय स्टेप सीखते हैं कि हम स्मार्ट रोबोटिक व्हीकल्स कैसे बना सकते हैं। यहाँ हमारे पास रोबोटिक व्हीकल की असेंबली में एक Arduino है, एक ये सिक्स वोल्ट्स का बैटरी पैक है और एक ये L two nine eight N motor driver board है। और हमारी यहाँ पे वायरिंग है कि इस बैटरी पैक से, छः वोल्ट के बैटरी पैक से प्लस आ रहा है वो हमने यहाँ कनेक्ट किया है और माइनस या ग्राउंड जो है वो यहाँ कनेक्ट किया है। और उसके बाद यहाँ से ग्राउंड से हमने Arduino के ग्राउंड को भी कनेक्ट किया है ताकि हमारे पास सारे कंपोनेंट्स जो हैं वो कॉमन ग्राउंड पर हों। उसके बाद हमारे पास L two nine eight N motor driver board में ये जो दो पिन्स हैं ये एक मोटर से कनेक्टेड हैं और ये जो दो पिन हैं ये दूसरी डीसी मोटर से कनेक्टेड हैं। क्योंकि यहाँ पर हम ये गियर्ड डीसी मोटर्स चला रहे हैं जो कि काफ़ी करंट ड्रॉ करती हैं, इसलिए हम इनको Arduino से डायरेक्ट नहीं कनेक्ट कर रहे हैं, हम एक मोटर ड्राइवर बोर्ड यूज़ कर रहे हैं। इसके बाद हमारे पास यहाँ पर ये जो चार पिन्स हैं इनको हमने Arduino में थ्री, फाइव, टेन और इलेवन पिन्स पे कनेक्ट किया हुआ है। यहाँ पर एक साइड में L two nine eight N में साइड में दो पिन्स और होती हैं जो इनेबल पिन्स कहलाती हैं। हमने इनको जंपर से कनेक्ट किया है और अगर हम इन मोटर्स की स्पीड कंट्रोल करना चाहें तो हमारे को इन जंपर्स को निकालकर इन इनेबल पिन्स को भी Arduino से कनेक्ट करना होगा। पर अभी हम स्पीड नहीं कंट्रोल कर रहे हैं, हम वॉइस कमांड से केवल फ्रंट, रिवर्स, लेफ्ट, राइट और स्टॉप की कमांड्स पे इस Smart Vehicle को यूज़ करेंगे। नेक्स्ट हम Pictoblox में इसकी कोडिंग समझते हैं। Voice commands operated smart vehicle बनाने के लिए हमारे को Pictoblox में एक्सटेंशंस में जाके स्पीच रिकग्निशन का एक्सटेंशन जो है इसको ऐड करना है। इस एक्सटेंशन पे हमारे को एक कमांड मिलती है कि recognise speech for two seconds in many different languages. तो हम अभी इंग्लिश यूज़ कर रहे हैं, पर अगर आप चाहो तो हिंदी या कोई और लैंग्वेज जो है इसको भी यूज़ कर सकते हो। ये एक्सटेंशन कैसे काम करता है कि ये ऑलरेडी एक pre trained machine learning model है, तो जब हम कुछ इंग्लिश में बोलेंगे तो ये एम एल मॉडल उसको रिकग्नाइज़ कर लेगा। और अगर हम यहाँ से ये स्पीच रिकग्निशन रिज़ल्ट इसको ऑन कर रहे हैं तो यहाँ पर हम जस्ट लाइक अ वेरिएबल देख सकते हैं कि जो हमने बोला वो आ, कैसे रिकग्नाइज़ हुआ और वो यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा। तो अगर हम इसको टेस्ट करते हैं, फॉरवर्ड, तो जब मैंने फॉरवर्ड बोला तो इसने यहाँ रिकग्नाइज़ कर लिया कि कमांड है फॉरवर्ड, पर आप यहाँ पे बहुत ध्यान देना कि फॉरवर्ड कैसे लिखा है। फॉरवर्ड में एफ़ कैपिटल है और फॉरवर्ड के बाद यहाँ पर एक पीरियड या फुल स्टॉप है। और इसी तरीके से अगर मैं फिर नेक्स्ट कमांड दे रहा हूँ रिवर्स, तो अगेन रिवर्स में आर कैपिटल है और यहाँ पर भी एक फुल स्टॉप है। स्टॉप, लेफ्ट, राइट। तो इस तरीके से ये स्पीच रिकग्निशन काम करता है। और जब हमें पता है कि ये जो स्पीच रिकग्निशन का रिज़ल्ट है वो क्या है, like right with R capital and a full stop, तो हम इसको फिर कंडीशनल स्टेटमेंट्स लगा के टेस्ट कर सकते हैं कि अगर हम यहाँ कहते हैं कि speech recognition result is equal to, तो हम ऑपरेटर्स में जाके यहाँ से एक इक्वालिटी ला रहे हैं और हम कह रहे हैं कि if speech recognition result is equal to let's say exactly जो था forward with a full stop, तो हम अगर ये कमांड रिकग्नाइज होगी तो फिर हम क्या चाहते हैं कि Arduino से जो हमने मोटर्स कनेक्ट करी हैं वो किस तरीके से रन करें। तो नेक्स्ट हम अपने Arduino बोर्ड को कनेक्ट करते हैं। Arduino मेरे लैपटॉप से यूएसबी केबल से कनेक्टेड है और मैं यहाँ बोर्ड्स में जाके Arduino Uno सेलेक्ट कर रहा हूँ। फिर ये यहाँ पर मुझसे पूछ रहा है कि कौन से पोर्ट पर आ, मेरा Arduino कनेक्टेड है, तो मैं जो भी आपका पोर्ट है आप उसको सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद एमएल के जो हमारे यहाँ पे Machine Learning models हैं, अगर हम इनको यूज़ करना चाहते हैं तो हमें Arduino को स्टेज मोड में कनेक्ट करना है ताकि हम bluetooth यूज़ करते हुए अपने Pictoblox को अपने Arduino से कनेक्ट कर लें। ये करने के लिए एक आपको फर्मवेयर जो है इसको अपलोड करना है। तो जब Arduino कनेक्टेड है तब आप यहाँ पे कह रहे हैं अपलोड फर्मवेयर, और ये bluetooth चलाने के लिए जो फर्मवेयर है ये अपलोड हो रही है। नेक्स्ट आपको स्टेमपीडिया की वेबसाइट में जाके ये जो Pictoblox लिंक है इसको डाउनलोड करके इंस्टॉल करके ये सॉफ्टवेयर बैकग्राउंड में रन करनी है। जब ये आप दो स्टेप्स पूरे कर लोगे, फर्मवेयर अपलोड कर लोगे और Pictoblox जो है वो बैकग्राउंड में चल रहा होगा, तब आप फिर अपने Pictoblox को अपने Arduino से bluetooth के थ्रू कनेक्ट कर सकते हो। और जब हमने यहाँ पर ये अपना बोर्ड Arduino सेलेक्ट किया है तो हमारे को यहाँ पे Arduino से रिलेटेड कमांड्स मिल गई हैं। तो अब हम कहना चाहते हैं कि अगर स्पीच रिकग्निशन रिज़ल्ट जो है वो फॉरवर्ड है तो हम अपनी मोटर्स को चलाना चाहते हैं और हमारी जो मोटर्स हैं वो हमने पिन थ्री, फाइव, टेन और इलेवन में कनेक्ट करी हैं। तो मैं यहाँ से थ्री फाइव, टेन और इलेवन ये सिलेक्ट कर रहा हूँ। और मोटर्स चलाने के लिए हम चाहते हैं कि जो हमारी एक मोटर है वो थ्री और फाइव पिन्स पे कनेक्टेड है, तो एक पिन जो है वो हाई है और दूसरी पिन लो है, तो इससे हमारा ये सर्किट कंप्लीट हो जाएगा और मोटर वन जो है वो चलने लगेगी। And likewise motor two ten and eleven पर है, तो टेन पिन को मैंने हाई रखा है और इलेवन पिन को मैं लो कर रहा हूँ, तो इस वजह से जो मेरी मोटर है, मोटर टू जो है वो भी चलने लगेगी। तो हम यहाँ पर कह रहे हैं कि recognise the speech result and if the result is forward then run the motors like this. और हम ये सब कुछ जो है वो एक फॉरएवर ब्लॉक में डाल रहे हैं ताकि ये स्पीच रिकग्निशन कॉन्स्टेंटली होता रहे। ये जो पार्ट है ये मैं पूरा वीडियो बनाने के बाद ऐड कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने रियलाइज़ किया कि जब हम ये स्पीच रिकग्निशन का ब्लॉक फॉरएवर के अंदर डाल देते हैं तो ये कॉन्स्टेंटली स्पीच रिकग्निशन चलता रहता है और इवन जब आप कुछ और बोल रहे होगे तो उसका भी स्पीच रिकग्निशन चलेगा। और स्पीच रिकग्निशन और कुछ और जो एम एल के एक्सटेंशंस हैं, जैसे कि ये फेस डिटेक्शन, ये सब जो हैं ये Pictoblox में पॉइंट्स यूज़ करते हैं। तो ये जो आपके क्रेडिट में आपको पॉइंट्स मिले हैं, ये जब आप ये आ, कुछ एम एल एक्सटेंशंस यूज़ करते हो तो ये पॉइंट्स कम होते जाते हैं। तो मैंने ये गलती करी अपने प्रोग्राम में कि मैंने फॉरएवर ब्लॉक के अंदर इसको डाला और इसकी वजह से वो हमेशा ऑन रहा और मेरे पॉइंट्स जो थे वो ख़त्म हो गए और मुझे अलग से फिर से परचेज़ करने पड़ गए। तो मैंने रेस्ट ऑफ द इस वीडियो में स्पीच रिकग्निशन का ब्लॉक जो है वो फॉरएवर ब्लॉक के अंदर है, बट मैं हाईली रिकमेंड करूँगा कि आप इसको आप फॉरएवर ब्लॉक से अलग रख के ग्रीन फ्लैग क्लिक में रखो और फिर फॉरएवर के अंदर जितने कंडीशनल स्टेटमेंट्स हैं वो as I have explained in the video वो सब सेम रहेंगे। और इसकी वजह से क्या होगा कि जितनी बार आपको कोई नई कमांड देनी होगी फॉरवर्ड रिवर्स, आपको फिर से ग्रीन फ्लैग क्लिक करना पड़ेगा। But that is far better than losing all your points and having to buy more points. So मेरी रिकमेंडेशन ये होगी कि आप प्लीज़ इसको फॉरएवर लूप के अंदर मत डालना, even though rest of the video में मैंने इसको फॉरएवर ब्लॉक के अंदर डाला है। अनफॉर्चुनेटली वीडियो बनाने के बाद मैंने ये रियलाइज़ किया। उसके बाद हम चाहते हैं कि ये जो अगर कमांड जो है वो फॉर एग्जांपल स्टॉप है, तो हम चाहते हैं कि हमारी जो सारी मोटर्स हैं वो रुक जाएं। तो मैं इन सब को ज़ीरो कर रहा हूँ और ये जो सेकंड कंडीशनल स्टेटमेंट है इसको भी मैं फॉरएवर लूप में डाल रहा हूँ। अब विद these two commands हम अपने इस प्रोग्राम को टेस्ट करके देख सकते हैं।
Forward.
Forward,
Stop.
stop,
Forward.
forward, स्टॉप। तो ये हमारा प्रोग्राम जो है ये ठीक काम कर रहा है और अब हम इसमें लाइकवाइज जो भी हम कमांड्स ऐड करना चाहते हैं उनको हम ऐड कर सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल अगर हम अपनी कार को टर्न कराना चाहते हैं तो टर्न कराने के लिए हमारे को एक मोटर को चलाना है और दूसरी मोटर को ऑफ रखना है। तो मान लो कि अगर ये हमारी लेफ़्ट की कमांड है तो हम यहाँ लेफ़्ट कह सकते हैं। एंड अगेन केयरफुल ये रहना है कि ये लेफ़्ट को रिकग्नाइज़ करेगा L capital E F T और उसके बाद फुल स्टॉप। तो एग्जैक्टली हमारे को यही यहाँ लिखना है जो भी यहाँ पे स्पीच रिकग्निशन रिजल्ट है। और हम एक और कमांड ऐड कर सकते हैं, ये कमांड होगी राइट की and again R I G H T full stop. और फिर हम यहाँ पर दूसरी जो मोटर है उसको ऑन कर रहे हैं, तो मोटर वन जो है वो ऑफ है और मोटर टू जो है वो ऑन है। So just to understand the whole program, हम यहाँ कह रहे हैं कि रिकग्नाइज द स्पीच, और अगर आपका प्रोग्राम एक्यूरेट नहीं चल रहा है तो आप इसको, इसका टाइम जो है ये थोड़ा बढ़ा सकते हैं। तो हमारे पास टू सेकेंड्स के बाद नेक्स्ट ऑप्शन फाइव सेकेंड्स है, तो मैं इसको कह रहा हूँ कि recognise the speech for five seconds. इसकी वजह से जब हम कमांड देंगे तो थोड़ा सा डिले होगा before the command reaches the Arduino. और उसके बाद हम कह रहे हैं कि अगर स्पीच रिकग्निशन रिजल्ट जो है वो फॉरवर्ड फुल स्टॉप है तो मोटर वन और मोटर टू को इस डायरेक्शन में चला देना, और अगर स्पीच रिकग्निशन रिजल्ट जो है वो स्टॉप और फुल स्टॉप है तो सारी मोटर्स ऑफ कर देना। अगर लेफ़्ट है तो मोटर वन को चलाना, मोटर टू को ऑफ कर देना, तो गाड़ी हमारी मुड़ जाएगी। और अगर स्पीच रिकग्निशन रिजल्ट जो है वो राइट है तो मोटर वन को ऑफ कर देना, मोटर टू को चला देना। और हम एक कंडीशन और यहाँ पे डाल सकते हैं अगर हम चाहें तो, वो कंडीशन होगी रिवर्स की। और रिवर्स करने के लिए हमारे को जो हमने फॉरवर्ड की कमांड दी थी उसको हमारे को यहाँ फ्लिप करना है। तो यहाँ पर हमने कहा था मोटर थ्री जो है वो ऑन है, मोटर फाइव ऑफ है, तो यहाँ हम उल्टा कर रहे हैं, हम कह रहे हैं मोटर थ्री ऑफ है और मोटर फाइव जो है वो ऑन है। और फॉरवर्ड जाते वक्त हमारी पिन टेन जो थी वो हाई थी, तो हम पिन टेन को यहाँ लो कर रहे हैं और पिन इलेवन को हम हाई कर रहे हैं। तो बेसिकली हम इन कमांड्स में क्या कर रहे हैं, अब हमारी मोटर की जो कनेक्शन है उसकी पोलैरिटी फ्लिप कर रहे हैं। तो इस कंडीशन में अगर हमारी मोटर्स क्लॉकवाइज जा रही थी तो इस सेकंड कंडीशन में हमारी मोटर्स जो हैं वो काउंटर क्लॉकवाइज जाएंगी। तो हम इस फाइनल कमांड को भी इस फॉरएवर लूप के अंदर डाल रहे हैं और हम कह रहे हैं कि अगर कमांड है रिवर्स फुल स्टॉप तो फिर ये पोलैरिटी फ्लिप कर देना। तो अब हमारे पास ये सारी कमांड्स हैं forward, stop, left, right and reverse. हम इस प्रोग्राम को टेस्ट करके देख सकते हैं। फॉरवर्ड, Stop, left, right, stop, reverse. तो ये जो हमारा प्रोग्राम है ये एकदम ठीक काम कर रहा है। यहाँ पर आपको एक बात का ख्याल रखना चाहिए कि जब ये एक वाइट लाइन इसके ऊपर जाती है तब हमारे को बोलना है, और उसके बाद ये जो भी हमने वॉइस कमांड दी है ये सर्वर पर जाएगी और सर्वर से इंटरप्रेट होके वापस आएगी। और अभी जो भी मैं बोल रहा हूँ वो यहाँ पर आ, कुछ रैंडम you know words पे इंटरप्रेट हो रहा है। सो, ये सारी प्रॉब्लम्स Machine Learning models के साथ हैं कि कभी-कभी वो रैंडम वर्ड्स जो हैं उनको रिकग्नाइज़ कर लेंगे, बट बाय एंड लार्ज ये जो मॉडल है वॉइस ऑपरेटेड Smart Vehicle का, ये एकदम ठीक काम कर रहा है। आई होप आप ये speech recognition based Smart Vehicle बनाने का प्रोजेक्ट ट्राई करेंगे।